अब ये क्वेश्चन क्या कह रहा है और इस क्वेश्चन में डाउट क्या है बच्चे का, वो मैं आपको बताऊंगा। क्वेश्चन क्या कह रहा है, a particle is projected, a particle is projected with ten, uh, 20 metre per second at an angle 60 degree with the horizontal. At what time it is moving at an angle 45 degree with the horizontal while moving downward. At what time, what is the angle 45 degree with the horizontal when, uh, with the horizontal while moving downward. तो आई थिंक विश्वास जो है हमारे, हमारे स्टूडेंट है, तो जो यूट्यूब पर हमसे जुड़ा हुआ है, उसने जो है ये सवाल भेजा, उसको ये डाउट था। अब डाउट क्या है, विश्वास ने बोला था सर यहाँ पर ये जो माइनस लगाया है वो क्या है, वो कैसे आया, है ना। तो डाउट तो देखो चाहे छोटा हो या बड़ा, डाउट डाउट होता है। तो ये नहीं सोचना है कि भाई अरे इसका तो बहुत छोटा सा डाउट है, इसको ये भी नहीं आता, ऐसा नहीं सोचना है। डाउट किसी को भी हो सकता है, physics है ये, ये जो है physics है भैया, हिस्ट्री नहीं है, physics है। physics कॉन्सेप्ट के बेस पर चलती है। तो आपका जो भी डाउट है, चाहे छोटा है या बड़ा है, सभी डाउट को क्लियर किया जाएगा। तो इस डाउट में यह है कि भाई ये माइनस क्यों आया। अब मैं आपको पहले इसकी थोड़ी थ्योरी बता देता हूं, कॉन्सेप्ट समझा देता हूं projectile motion का, सिंपल वर्ड्स में बता दूंगा, थोड़ा सा टाइम लगेगा, थोड़ा सा बोले तो थोड़ा मतलब कम टाइम। आपको पता है अगर कोई ऑब्जेक्ट यू वेलोसिटी से हम ऐसे फेंकते हैं और एंगल थीटा बनाते हैं तो ये आपका यू कॉस थीटा होता है, ये आपका यू साइन थीटा होता है, ये आपको पता है। तो यू कॉस थीटा हमारा यू एक्स के इक्वल होता है और यू साइन थीटा हमारा यू वाई के इक्वल होता है। अब आप किसी भी पॉइंट पर जाएंगे, अगर आप आगे किसी भी पॉइंट पर जाएंगे तो जो यू कॉस थीटा है वो कांस्टेंट होता है, सेम होता है। भाई horizontal कंपोनेंट जो वेलोसिटी का है वो सेम होता है। ऐसा क्यों है? क्योंकि horizontal डायरेक्शन में देयर इज नो एक्सीलरेशन। जब एक्सीलरेशन नहीं होगा तो जो ऑब्जेक्ट है उसकी जो वेलोसिटी होगी वो कांस्टेंट रहेगी, सेम रहेगी। तो हर सभी, आ, हर पॉइंट पर, जैसे मान लो यहाँ इस पॉइंट पर आप देखोगे तो आपको ये यू एक्स जितना है ये इतना ही यहाँ पर भी मिलेगा। थोड़ा छोटा बनाएंगे, जितना यू एक्स ये है उतना ही यू एक्स आपको यहाँ मिलेगा। अब ये जो यू, आ, यू साइन थीटा वाला कंपोनेंट है, जब ऊपर जा रहे हैं तो देखो वर्टिकल वेलोसिटी का जो कंपोनेंट है ये कम होता रहता है, ये कम होता रहेगा, डिक्रीज होगा, है ना। और जैसे ये मैक्सिमम पॉइंट पर पहुंचेगा, इस मैक्सिमम पॉइंट पर जो horizontal कंपोनेंट है वो तो उतना ही रहेगा, लेकिन यहां पर जो यू वाई है वो जीरो हो जाएगा और आपको यहां पर यू एक्स जो मिलेगा यू कॉस थीटा के इक्वल ही मिलेगा।
तो इस तरह से ये projectile motion mov करता है। अब चूंकि ये बोल रहा है कि भाई यहां पर बताना है हमें किसी ऐसे पॉइंट पर जहां पर ये हॉरिजॉन्टल तो सेम रहेगा ux और ये u cos theta, मैंने अभी बता ही दिया है कि हॉरिजॉन्टल हमेशा क्या रहेगा, सेम, और वर्टिकल देखो जब ऊपर जा रहा था तो वर्टिकल की वेलोसिटी जो है कम हो रही थी और मैक्सिमम पॉइंट पर जीरो हो गई। अब जब ये प्रोजेक्टाइल नीचे आएगा तो वर्टिकल वाला जो कंपोनेंट है ये फिर से इंक्रीज करना शुरू कर देगा, ये फिर से क्या करेगा, इंक्रीज करना शुरू कर देगा। तो देखो ये अपवर्ड हो रहा है मोशन और यहां इस पॉइंट के बाद ये डाउनवर्ड हो रहा है। तो क्वेश्चन में ये बोल रहा है कि at what time it is moving at an angle 45 degree with the horizontal. तो ये हॉरिजॉन्टल हो गया, ये वर्टिकल हो गया, आ, है ना। तो ये बोल रहा है क्वेश्चन में कि भाई यहां पर बताओ ये एंगल जब 45 डिग्री हो गया तो ये कितने टाइम के बाद होगा, यहां तक पहुंचने के लिए कितना टाइम लगेगा, यही क्वेश्चन में पूछा है। चूंकि जब, आ, प्रोजेक्टाइल डाउनवर्ड मोशन में है, क्लियर है। At what time it is moving at an angle 45 degree with the horizontal while moving downward. ये डाउनवर्ड वाले मोशन में देख रहा है और जो वेलोसिटी है वो आ, जो रिजल्टेंट वेलोसिटी है वो 45 डिग्री एंगल बना रही है विद द, uh, horizontal डायरेक्शन, ठीक। तो किस टाइम पर बना रही है यही हमें फाइंड आउट करना है। अब देखो, देखो यहां पर टेन फाइव जो है माइनस वन लिया है। ये जो है ना, ये बहुत सारी चीजें बुक्स के अंदर आप देखोगे तो आपको इतनी कंफ्यूजन होगी कि आप अपना माथा पकड़ लोगे, सिर पकड़ लोगे और बाल नोचने लगोगे, ठीक है। तो मैं आपको बहुत सिंपल तरीके से समझाऊंगा, बस आपको ध्यान से समझना है। हो सकता है इसके अलावा कोई और क्वेश्चन आएगा तो आप उसमें जो है कंफ्यूजन, उसमें आपको डाउट ना हो, है ना। चलो तो इसको करना कैसे है, मान लो इसी पॉइंट की बात करते हैं हम, इसी पॉइंट की बात करते हैं। तो देखो इस पॉइंट पर ux तो आपको सेम मिल रहा है भाई, ux आपको मिल रहा है u cos theta, ux आपको मिल रहा है u cos theta, u आपको गिवन है क्वेश्चन में 20 और cos theta, cos theta, theta कितना दिया हुआ है 60 डिग्री। भाई इनिशियल एंगल यहां पर जो है 60 डिग्री दिया है, ये तो किसी बच्चे ने बनाया है, तो cos 60 डिग्री, ठीक है भाई 20, cos 60 कितना होता है 1/2, तो ये कितना हो गया कैंसिल होकर के 10, आपको मिल गया 10 मीटर पर सेकेंड। तो आपको 10 मीटर पर सेकेंड जो है हॉरिजॉन्टल, अ, वेलोसिटी मिल गई। अब u y, u y आपका क्या है, u sin theta, भाई ये रहा u y, initial velocity in vertical direction, तो u आपको कितना दिया है 20 sin 60। अब sin 60 क्या होता है रूट थ्री बाई टू, तो इसको कैंसिल कर देंगे, ये आ गया 10, that means 10 root three, 10 root three metre per second आपको मिल गई वही वेलोसिटी इन वर्टिकल डायरेक्शन। अब, अब चूंकि ये तो इनिशियल वेलोसिटीज मिली है, अगर मैं वर्टिकल वेलोसिटी, अ, इस पॉइंट पर वेलोसिटी देखूं, मान लो ये टी टाइम, टी टाइम पर यहां पहुंचते हैं, अब टी टाइम पर पहुंचते हैं at time t, at time t. At time t हमें क्या क्या करना है ये आपको देखना है। देखो ये एंगल 45 है, ये एंगल 45 है। अगर आप 45 का ट्रायंगल यहाँ मतलब आप देख ही रहे हो, अगर ये लाइन इस तरह से बना दें तो ये वाली जो वर्टिकल वेलोसिटी है, ये वेलोसिटी यही होगी वर्टिकल, दैट मीन्स ये वी वाई है, यहाँ पर आपकी वी एक्स जो है यू एक्स के इक्वल है। भाई ये वेलोसिटी फाइनल, ये वेलोसिटी है वी, फाइनल वेलोसिटी ले लेते हैं वी वाई, और ये हो गई यहाँ पर वी एक्स, ठीक है। वी एक्स आपकी यू एक्स के इक्वल होगी, बता ही चुका हूँ, horizontal डायरेक्शन में वेलोसिटी सेम रहती है, वर्टिकल डायरेक्शन में चेंज हो जाती है। तो अगर हम अब यहाँ पर वी एक्स की बात करें तो वी एक्स तो हमारा किसके इक्वल है, यू एक्स के इक्वल है, वी एक्स हमारा यू एक्स के इक्वल है, और हमारा ये कितना है 10 मीटर पर सेकेंड। अब हम वी वाई की बात करेंगे, वी वाई कितना होगा, ये वी वाई ही समझना है, ठीक। अब देखो चूंकि यहां पर अगर मैं यहां, यहां बनाता हूं, मान लो ये एंगल फाइव लेते हैं हम, टेन फाइव किसके इक्वल होता, अब आपको दिख रहा है टेन फाइव किसके इक्वल होता, वी वाई अपॉन में वी एक्स के, भाई परपेंडिकुलर अपॉन में बेस, वी वाई अपॉन में वी एक्स। अब इसने ये माइनस वन कैसे लिया इसको देख लेते हैं, इसकी जरूरत नहीं है, इस माइनस वन की जरूरत नहीं है, मैं आपको बोल रहा हूं क्यों, इसको ध्यान से समझ लेना है। आपको टेन फाइव, आपको तो एंगल 45 दे दिया ना भाई, ये एंगल 45 दे दिया तो टेन फोर्टी फाइव वन आपको पता है, ये माइनस क्यों नहीं करना है इसको ध्यान से समझ लेते हैं। देखो जब भी projectile motion का कोई भी क्वेश्चन करोगे भाई, अगर मान लो आपने कोई भी, आ, कोई भी रेफरेंस पॉइंट लेते हो, मान लो ये रेफरेंस पॉइंट है आपका, तो ऊपर की वेलोसिटी पॉजिटिव, नीचे की नेगेटिव, राइट की पॉजिटिव, लेफ्ट की नेगेटिव, बस सिंपल। अब चूंकि है इस पॉइंट पर देखो इसकी जो वर्टिकल वेलोसिटी वो डाउनवर्ड है, वर्टिकल वेलोसिटी क्या है, डाउनवर्ड। तो आप जो ये वी वाई लोगे जब फॉर्मूले में लगाओगे, आपके पास हमें टी निकालना है तो हम, अ, इक्वेशन ऑफ मोशन लगाएंगे, v is equal to U plus A T वाली, v plus, v is equal to U plus A T वाली इक्वेशन लगाएंगे। इस इक्वेशन को यहाँ फिट करेंगे तो वी वाई, अब जो ये वी वाई है ये देखो डाउनवर्ड डायरेक्शन में नेगेटिव ले लो, that is equal to initial velocity U Y, U Y हमारा इनिशियल वेलोसिटी पॉजिटिव है, देखो अपवर्ड है तो ये पॉजिटिव आ गया, प्लस ए की जगह माइनस जी आता है, आपको पता है, अ, जो acceleration due to gravity always downward act करता है, तो इसलिए ये नेगेटिव आ गया। ये हमारा टाइम टी, हमें ये टाइम टी उड़ाना है, मतलब टाइम टी ही निकालना है, तो minus V Y, minus V Y, तो माइनस वी वाई ये आ गया, तो वी वाई हमारा कितना हो गया भाई, वी वाई हमारा कितना हो गया, माइनस से मल्टीप्लाई कर दो तो ये माइनस जी टी, इस तरह से लिख सकते हैं, G T minus U Y, क्या इस तरह से लिख सकते हैं? इस माइनस से मल्टीप्लाई किया तो ये प्लस हो गया, ये वाला माइनस हो गया, इस तरह से अरेंज कर दिया। क्लियर है, यहां तक कोई डाउट है? बहुत बढ़िया। अगर यहां तक कोई डाउट नहीं है तो अब हम क्या कर सकते हैं, अब हमें टेन फाइव निकालना है, टेन फाइव निकालना है तो टेन फाइव कितना हो जाएगा, जगह की कमी पड़ रही है भाई, जगह की कमी, चलो यहीं देख लेते हैं। टेन फाइव यानी कि tan forty five degree, tan forty five perpendicular upon में बेस, तो वी वाई अपॉन में वी एक्स। अब आपको ये माइनस लगाने की जरूरत नहीं है, ध्यान रखना, क्योंकि आपने डायरेक्शन पहले ही कंसीडर कर ली, इस इक्वेशन में डायरेक्शन पहले ही कंसीडर कर ली। तो tan forty five G T minus U Y, G T minus U Y upon में G T minus U Y upon में वी एक्स, वी एक्स हमारा है टेन, ठीक, ये वन आ गया, तो वन इन, ये वन, वन इंटू टेन, तो ये टेन हो गया। डायरेक्ट करता हूं मैं अब, जी टी माइनस यू वाई कितना है हमारा, यू वाई हमारा ten root three, ten root three, तो यहां से जी टी कितना आ जाएगा, जी टी आ गया, इधर आ गया जाएगा ये तो ten plus ten plus ten root three, ठीक है भाई। तो जी, जी की वैल्यू टेन ले लेते हैं, अगर जी की वैल्यू टेन लेंगे तो टेन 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 कैंसिल होते ही टी हमारे पास आ रहा है one plus root three second. Clear है? तो ये टाइम आ गया one plus root three second. तो आपको ये समझना है कि ये जो माइनस आया वो कैसे आया, ये जी, जी जो है डाउनवर्ड एक्ट करता है हमेशा, इसकी वजह से आया। ये वाला माइनस लेने की जरूरत नहीं थी, क्योंकि जो आप वी वाई हम कंसीडर कर रहे थे वो हमने यहां पर कंसीडर कर लिया पहले ही, तो यहां पर बहुत ज्यादा कंफ्यूजन हो जाती है। आपको टेन फाइव हमेशा पॉजिटिव ही रखना है भाई, टेन फाइव एंगल ले, आप तो उसका एंगल मानो, क्योंकि आप जब कॉम्प्लेक्स नंबर पढ़ोगे मैथ्स के अंदर तो वहां पर आप देखोगे टेन फाइव इस तरह से मोड के अंदर लिया जाता है, तो आपको ये हमेशा मोड के अंदर, यानी कि इसका, इसका तो मैग्नीट्यूड ही लेना है, यहां पर मैग्नीट्यूड ही लेना है, लेकिन इसका मैग्नीट्यूड निकालने के लिए मैंने विद डायरेक्शन यहां पर कंसीडर कर लिया है इसको। जब विद डायरेक्शन यहां कंसीडर कर लिया है तो यहां पर tan phi is equal to minus one की जरूरत नहीं है। उम्मीद करता हूं आपको इस क्वेश्चन का जो कॉन्सेप्ट है वो समझ में आ गया। अब बिल्कुल यही जो साइन कन्वेंशन है या ये सारी चीजें जो मैंने आपको बताई, और इनिशियल वेलोसिटी कांस्टेंट रहती है, वर्टिकल, सॉरी, horizontal वेलोसिटी और वर्टिकल वेलोसिटी जो है चेंज होती रहती है। ये जो कॉन्सेप्ट है आप projectile motion के अंदर कोई और क्वेश्चन होगा उसमें फिट करना, सारे क्वेश्चन होंगे। अगर किसी क्वेश्चन में डाउट है तो आप जो है मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं, टेलीग्राम पर ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं इस doubtkakhatma भी मैंने कर लिया है और आप सभी को इसका ये जो कॉन्सेप्ट है, डाउट है, वो क्लियर हो गया होगा। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट डाउट में, नेक्स्ट क्वेश्चन में।